हे नमस्कार दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? मेरा नाम है जयचंद खंडेलवाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल jaichand rajasthani। और मैं एक रेक्टम कैंसर सर्वाइवर हूँ विथ परमानेंट colostomy. और ज़्यादातर इस चैनल पे वही कंटेंट आते हैं, व्लॉग्स भी आते हैं, स्पिरिचुअल कंटेंट भी आते हैं, क्योंकि मैं एक स्पिरिचुअल पाथ को फॉलो करता हूँ राधा स्वामी सत्संग व्यास से, क्योंकि इसीलिए उसका टच आपको देखने को मिलता है हर एक वीडियो में। तो वैसे कंटेंट भी अगर देखने में कोई इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल को देख सकता है, ब्लॉग्स वगैरह भी देख सकता है। तो आज के टॉपिक है कि stress, बहुत सारे लोग हैं कि stress, एंजाइटी ये बहुत ज़्यादा है लोगों को, और मैंने सोचा कि कहीं ना कहीं मैं क्या सोचता हूँ इसके बारे में, तो वो भी आपसे शेयर किया जाए। दोस्तों, stress एक ऐसी चीज़ है जब आप कोई भी चीज़ को हद से ज़्यादा विचार करते हो तो वो हो जाती है। बेसिकली दिमाग एक ऐसी चीज़ है जब आप इसको ओवर थिंक करने लगते हो कोई भी सिचुएशन को कि ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, और मतलब बहुत ज़्यादा स्पीड में दौड़ने लगता है ना, ओवर थिंकिंग जिसको बोलते हैं, तो आपको stress हो जाएगा, सर दर्द होने लगता है, एनजाइटी होने लगती है। तो ये एक रीज़न है। और इसका रीज़न ये भी है कि आपको लाइफ की कुछ चीज़ों का अवेयरनेस नहीं है, कोई चीज़ों का ये कह सकते हो कि ज्ञान नहीं है, क्योंकि अगर आपको ऐसा लगता है कि हर चीज़ आपके हाथ में कुछ नहीं है तो कहीं ना कहीं आपको stress नहीं होगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि आ, हर चीज़ ऊपर वाले के हिसाब से हो रही है, हर चीज़ प्लान है, तो आप stress नहीं लोगे। और आप stress तभी लेते हो कि जब आपको ऐसा लगता है कि मैं कुछ कर रहा हूँ या तो मेरे हिसाब से कोई चीज़ें नहीं हो रही है, और तब आपका stress होने लगता है। और ये एक बहुत बड़ा रीज़न है। तो अगर आप ये सोचते हो कि किस्मत में जो लिखा है वो तो मिलना ही है, नो डाउट, और जो नहीं लिखा है वो नहीं मिलेगा, और जो भी हमारे सुख दुख है तो वो तो कर्मों के हिसाब से आएंगे, तो कहीं ना कहीं आप बहुत हद तक के जो अनवांटेड थिंकिंग है उससे आप रिलैक्स हो जाओगे और वो थॉट्स नहीं लाओगे, और जो भी कुछ गलत घटना होगी उसको आप ये सोच के चलोगे कि यार ये तो किस्मत का पार्ट था और ये चीज़ें आनी थी, तो बहुत हद तक आप है ना जो ओवर थिंकिंग वाले थॉट्स होते हैं ना उससे आप बच जाओगे और बहुत बड़ा कारण होता है ये stress का। देखो stress बड़ा रूप तभी ले लेता है जब आप ये सब चीज़ों का आपका नॉलेज ना हो, क्योंकि हल्की फुल्की टेंशन तो किसी को भी आ जाती है, पर अगर आपको ये सब चीज़ों के बारे में पता है कि आपके हाथ में कुछ भी नहीं है और सब कुछ हो रहा है ऊपर वाले के हिसाब से हो रहा है और आपकी किस्मत के हिसाब से हो रहा है, तो कुछ हद तक जैसे ही आपके दिमाग में कुछ थॉट्स आएंगे भी ना तो वो कुछ समय के बाद में चले जाएंगे और फिर आपको ज़्यादा एनजाइटी नहीं होगी, stress नहीं होगा। अगर आप ये सोचते रहोगे कि यार मेरे हिसाब से ज़िंदगी नहीं चल रही है और दिमाग के घोड़े दौड़ाने लगोगे अनवांटेडली, तो आपको नो डाउट stress होगा ही। तो ये बस एक अवेयरनेस की बात है, आपकी समझदारी कितनी है आ, उसका एक हद तक एक उदाहरण होता है stress से। यस, ज़्यादातर उन्हीं लोगों को stress होता है कि जब प्रॉब्लम्स आती है और वो प्रॉब्लम्स को कहीं ना कहीं ये सोच के बैठ जाते हैं कि यार ये क्या हो गया किस्मत में, और कोई जवाब नहीं है उनके पास बेसिकली उस चीज़ का, कुछ चीज़ों का आगे क्या होने वाला है उसका कोई अंदाज़ा नहीं है, उसको सोच सोच के परेशान हो जाते हैं। और ज़िंदगी की बाबा जी का एक ज़्यादातर ये लाइनें दोहराते भी है अपने सत्संग वगैरह में कि ज़िंदगी को अगर आप एक एक पन्ना पलटोगे ज़िंदगी का और एक एक हिसाब से, मतलब हर एक स्टेप के हिसाब से जाओगे ना, तो आपको stress नहीं होगा। हर थॉट्स को इतना स्पीड में हमारे दिमाग में इतना दौड़ाने लगते हैं ना कि वो सरदर्द पकड़ने लगता है। तो धीरे धीरे हर एक पन्ने को पलटेंगे तो कहीं ना कहीं stress नहीं होगा और लाइफ की हर चीज़ें समझ में भी आएगी आपको कि क्यों हो रही है, क्यों नहीं हो रही है। कोई चीज़ आपके हाथ में नहीं है तो stress नहीं होगा। और बाकी जो शरीर का सुख दुख है वो कर्मों के हिसाब से दोस्तों, वो आपको भोगना ही पड़ेगा। इसीलिए ऊपर वाले को याद करो, सिमरन करो जितना हो सकता है, कहीं ना कहीं लाइफ थोड़ी आसान कर देगा वो। यस, आसान कर देगा। तो stress के ऊपर इतना ही बता सकता हूँ मैं। बताने के लिए तो वैसे बहुत कुछ बता सकता हूँ, पर वीडियो की भी एक लिमिटेशन है, हर चीज़ें बताना बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो चैनल से जुड़े रहो, कहीं ना कहीं और ऐसे कंटेंट आते रहेंगे और colostomy, कैंसर और स्पिरिचुअल वीडियोस और भी मैं वीडियोस बनाते रहूँगा। कुछ भी सुझाव है, कुछ भी डाउट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और कुछ भी सुझाव है, कुछ भी सवाल है, आप पूछ सकते हो। तो फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक take care and good bye.